राहुल जी ने ये कहा है कि विपक्ष की सारी पार्टियां गई थी ऐलेक्षन कमिशन से मिलने के लिए लेक्षन कमिशन ने मिलने से मना कर दिया मिलने का टाइम नहीं थी सबसे ज्यादा उसमें देखा जाला पर्सेंटेज भाजपा क्या कहेंगे इसको लेकर तो समझने वाली बात है यही बात तो हम लोग कह रहे हैं कि पहले इनका कानुनी रूप देने का तरीका यह है कि सिंपल तुम मुझे चंदा दो मैं तुम्हें धंधा दूगा तो भाजपा को पैशा देता है उसका धंधा चलता है उसकी राजनिती की दुकान चलती है जो भाजपा को चंदा नहीं देता है उसका बिजनेस नहीं चलता है तो यह सिधे तरीके से खुली लूट है और यह एलेक्टोरल बॉण नहीं है यह एक स्टोर्शन बॉण्ड है यह सिधे सिधे सरकाट वसूली कर रही है कंपनियों से बिजनेस बिजनेस परसन से और जो मोदी जी कहते थे ना खाऊंगा ना खाने दूगा यह खा भी रहे हैं और उनको खिला रहे हैं जो इनको खिला पर केजरिवाल जी को बेल मिल गई है किनको मिल गई बेल की जरूरत ही नहीं थी मुकदमा ही गलत है विहार में सियासित उलट से थूब हो रहे नितीत मार उधर चले गए फर कहा दा रहा कि अब जेडियू में भी टूप हो तक जी अच्छा नेता लोग अलटते पलटते रहते है जनता का जो है ना सरकार पुलेटना अभी बाकी है कि विपक्ष की सारी पार्टियां गई थी एलेक्षन कमिशन से मिलने के लिए मिलने से मना कर दिया मिलने का टाइम नहीं तो समझने वाली बात है यही बात तो हम लोग कह रहे हैं कि पहले इडी सीवी आई का रेड होता है उसके बाद जो है वो कंपनी भाजपा को चंदा दे देती है फिर उसके बाद जो है केस जो है चलना बंध हो जाता है यही मॉडल पे तो हम लोग हमेशा से बोलते आये हैं कि भाजपा का मॉडल यह है कि यह भरस्टाचार को कानूनी देने का तरीका यह है कि सिंपल तुम मुझे चंदा दो मैं तुम्हें धंधा दूंगा तो भाजपा को पैशा देता है उसका धंधा चलता है उसकी राजनीती की दुकान चलती है जो भाजपा को चंदा नहीं देता है उसका बिजनेस नहीं चलता है तो यह सीधे तरीके से तर मिलोट है और यह यह क्रूसन सतली रही है कंपणियों से बिजनेश पर्शन से और जो कहते थे आ नहां घाने दूफार रहे हैं और उनको खिला रहे हैं जो इनको खिलाते हैं।